कितने बच्चों का है यह? कितना? कितने लोग का इनिस पटे चार आ रहा है सुधन समझ में आ रहा है कि यह कुष्टन आने की समभावना है कूंकि आपके सलिबस में एक ट्वेस्टन भी है और परसिंटेज भी एधर देखा देखा इधर देखा इधर कुछ नहीं है कैलकुलेशन कर लेना होता है दो तरीके से कर सकते हो लिखना बंद करिये ऊ-चा कि इधर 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 को इसको हटा दीजे परसेंटेज से परसेंटेज कर जाएगा न जीरों से कैंसेल अच्छा एक मिनट्ट इदर लिखना बंद करिये थोड़ा अक्टीव होई इधर देखें आप जो X, Y, Z ऐसा पैटन होता है वो एक साइड ले लो और अंग के एक साइड करके कंपेर कर दो सीधे कर सकते हैं हैं हाँ बहुत टेलेंटेड हैं आप लो यह देखो X प्लस Y अपॉन X माइनस एक्वल टू छह बटे यानि तीन बटे दो यह क्या है X प्लस Y अपॉन X माइनस एक्वल टू नहीं बोलो हाना अब इसको सौल्ट करने के यहां से दो तरीके हैं मेरे पास हम भी आपको बता देता है एक तरीका तो यह है इधर इधर देखें इधर देखें पहला तरीका तो इसका यह होता है कि इस दो को इधा ट्रांस्पर कर लो इसको इधा ट्रांस्पर कर लो multiple करके x x side y x side x upon y निकाल दो आप सही है ना और x upon y जब निकल है तो यहां से y common करके काट दो x upon y की value वहां से रख दीजे answer match हो जाएगा दूसरे तरीका क्या होता है इसको सीधे compare कर दो x plus y compare कर दो x minus y compare कर दो दोनों equation को solve करके x और y की value निकाल दो आ रहा है हाना हम compare किये देते हैं ठीक है क्योंकि आपके syllabus में equation है ऐसे इसको सामने सामने compare कर दो x plus y बराबर कितना बोलेंगे लग रहा है पानी नहीं मिला है x plus y बराबर कितना कहां दो x plus y बराबर कितना x minus y बराबर कितना सही है कि नहीं ठीक अच्छा फिर अब सुने द्यान से सुनिए solve कर लेंगे ना इसको तो y y cancel हो जाएगा हो जाएगा तो फिर ये x और x कितना 2 x बराबर 3 दो बहुत बढ़िया x बराबर 2 दे समलो समझ में आ रहा है हाना दो दो को जोड़ दिया तो y से y कट गया बेसिक तरीका बिल्कुल x को उठा के याँपर रख दीजे और उधर ले जाके ट्रांसपर करके घटा दोगे तो कितना हैगा बोलो बोलो 0.5 यानि y इक्वल टू कितना हैगा 0.5 देख रहा है 0.5 इसमें ठीक है 0.5 x और y की वैलू आ गई x कितना आ गया 2.5 y कितना आ गया उठा के वहाँ पर रख दो अब इस पैटन में जो पूछे वहाँ रख दो अब सही है ना अगर यह पूछ रहा ते यहां रख देंगे यह देखो ऐसे देख तो लो द्यान से 2.5 यहां रखिए तो 3 का गुणा 2.5 में करोगे कितना हैगा 7.5 सही लिख रहे हैं कि नहीं चीक है 4 का गुणा यहां पर करो 4.5 बीज से कितना 2 आ रहे है ना x-y 2.5 5-5 अच्छा इसको जोड़ोगे कितना हैगा घटाओगे कितना हैगा आ रहे है कि नहीं सही है ना और डिवाइड करना और डिवाइड कर दो इसको तो यह कितना आ जाएगा 2 फरी 4 दसमलो 7 5 4 दसमलो 7 पाँच या दसमलो अटागे फ्रेक्शन में बना लो वो आप्शन पर डिपेंड करेगा कर लेंगे ना पास कर दीज़े पकड़ा दीज़े पकड़ाई हाँ आप बोलिये क्या कह रहे हैं सायोग में गुणा कर लेते हैं हाँ तो क्या दिक्कत तरीके खुब सारे ना वो डिपेंड करता है आपके दिमाग में कितना है साहिए सान्थ हो जाईए इधर इधर देखो इधर देखो लिखना बंद करो हमने बोला है ना आपको हम चैप्टर नहीं पड़ा रहे हैं आपको ने तो इसके तरीके खुब सारे हैं सायोग में गुणा होता है उपर नीचे चिनने बदल के गुणा करना या एक होता का जूकेट मल्टिपल एक होता है इस तरीके का multiple ठेक जिसमें हम लोग एक होता है कि क्या कहते है सही भी गुणाई हम लोग क्या करते है कि उसमें उपर जोड लेते हैं और नीचे घटा लेते हैं ऐसी कुछ होता है ना जैसे यह लिखा हुआ है A upon B अगर इसको लिखना है लेकिन अभी हम लोग केवलो केवल कुछन को सॉल्व करने की प्रक्रिया सीख ले रहे हैं सही है ना अभी हम आपको बहुत सारा ग्यान देने के लिए नहीं यह आपर है चिक चले आगे इतना हो जाएगा कर लेंगे ऐसे कुछन में अगला कुछन नेक्स्ट लिखे इसी में बिनने के कुछन्स बनते हैं लिखे किसी बिनने के अंस को किसी बिनने के अंस को बिनने के अंस को 60 प्रतिशत बढ़ाया जाता है हर को 40 परसंट घटाया जाता है हर को 40 प्रतिशत घटाया जाता है ठीक है घटाया जाता है तो नई भिन नई भिन 24 बटे 15 प्राप्त होती है बोलेंगे नहीं 24 बटे 15 प्राप्त होती है तो बताईए तो बताएं पुरानी बिनने कितनी होगी बोलेंगे नहीं बात नहीं करेंगे लुक्त कि इदर देखो इदर सांथ सांथ साइलेंट आप बताओ अंस और हर हंडिट भाई माल लेंगे ना हंडिट भाई हंडिट ठीक है साइट पर्सेंट बढ़ ऑगी कभी भीन्ने का कोस्चन आएगा परसंटिज की केस में तो 100 आप बता है शारीज को साइट अबस वाध लेंगे ना है इसको 40 को पाइग टोगय कितना कितना ठीक, मेरे हिसाब से बिन्न इतनी है बराबर में 24 बटे पंदर आरहा इतना, सही है न अच्छा सुनिये ध्यान से अपनी बिन्न और कुश्चन की बिन्न जब आप compare कर लोगे न, तो हमेशा अपनी बिन्न को उठाके transfer कर लेंगे, सही है न, transfer कर लीजे इस पूरे बिन्न को उठाके transfer कर दीजे तो 24 बटे 15 इसको इधर और इसको इधर सही है, 60 बटे 160 60, कोई doubt नहीं इसमें, बोलो हाँ न, कर लेंगे न, cancel कर लो जो कर पाओ 0 से, 0 cancel हो गया ठीक है, फिर 8 से cancel करो 8, 3, 24, 8, 2, 16 16, 2 से ये कितना, 3, 3 से कितना, ये 5 यानि 3 बटे 5 आरे ही मेरी बास समझ में सही है न, बोलो हाँ न, ठीक नोट कर लें, वैसे कितने लोग का मैच हुआ परफेक्ट, एक कोशन और पास कर दो, फीचे पास कर दो इदर देखें, एक कोशन और बनाई है इदर देखें बोट पर अंस और हर ठीक है किसी बिन्न के अंस को, अफ्रेक्ट, नियूमिनेटर किसी, कोशन लिखना है, क्या कर रहे हैं आप लोग बैठ के देख रहे हैं हमको द्यान से कोशन लिखें आप लोग किसी बिन्न के अंस को, दो गुना करके बीस प्रतिशत बढ़ाते हैं तथा हर को तीन गुना करके दस प्रतिशत घटाते हैं तो नई भिन तो नई भिन ये देखे दिख रहा है बोट पर दिख रहा है उस पर बराबर जो लगा है मैंने इसके बाद दिखेगा दस परसन गटाते हैं तो नई भिन चौबीस बटे पच्चिस का थर्टी थ्री होल वन बाई थ्री इस अब दिख रहा है नई भिन चौबीस बटे पच्चिस का थर्टी थ्री होल वन बाई थ्री परसेंट प्राप्त होता है बोले नहीं भई तो बताईए पुरानी बिन कितनी होगी पाल थ्री उजcul प्राप्त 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 अपह बाल मीर रहा है नहीं के और हैं रहा हुष में जर समाथ जोगना जर समा ऩोगना जराे तो फिर इसको बीज परशन करा दोगना जरा तो इसमें डारेक्ट नहीं है 40 है तो शौरब और तीन सो कर दस कर दस कर दो तीस है और तीस कम किया जारा थे है तो 277 तो हमाने हिसाब से इतनी भी नहीं पुर्शन के सब्से इतनी है और उसमें काज़वार 9 ना सिर्फश्व नो त्याज़़ जो गलत कर दो सो चार्ज हो पर के जाते हैं सर आफ करके जाते हैं इस बिद्द आप आप चाहिए पर दो गुना कालो फिर उतना एक पाची का तो सही यह तर दे खलागा एक तो प्रतिसत लगा को इको दूखोपाद करी प्रतिसमे नहीं अटियो नहीं नहीं हाँ बई आगे आंसर अरे वाँ कितना आ रहा है तैलेंटर हैं सौबटे सौ ऐसी सौमानेंगे ना चलो दो गुना करते हैं दो गुना करो कितना दो सो सब्सकोंचा अपिर इसको इसको बीस पर्सन पढ़ाएं कि सीधे मान जोड़ना उसको क्या करेंग executives निकाल जोड़ते हैं सब्सतौंग कितना आते थे दोगुना करके 20% बढ़ाये गये ना तो पहले दोगुना है फिर 20% है आप एक काम करो पहले 20 करके फिर दोगुना कर सकते हैं आप ये पहले कर लो ये बाद में कर लो 100 का 20% बढ़ाईए कितना 120 120 को दो गुना करिए कितना 240 240 समझ में आ रहे ना बात वही आ रही है जैसे यह देखें तीन गुना करके 10 प्रतिशत घटाने का मतलब होता है 100 का 10% घटाओ सीदे बोलो बोलो 90 का तीन गुना करो 270 लाइन सही है ये शेवर है ना सारे बच्चे ठीक है सुनिए पीछे तक सारे कंडिडेट सुने 240 बटे 270 ठीक 24 बटे 25 का 33 होल 1 by 3 परसेंट सुने तो द्यान से 24 बटे 25 का 33 होल 1 by 3 का मतलब 1 by 1 by 3 दीख रहा उसमें 24 बटे 25 का 1 by 3 सही है ना चेक है इतना हमने कैलकुलेट का लिए अब अपनी वैलू को पूरा उठाके ट्रांसपर कर दो वहां पे कर लेंगे ना यह देखो 24 बटे 25 का 1 by 3 और इसको उधर ट्रांसपर करेंगे तो कितना 270 बटे 240 जीरो जीरो कैंसल कर लो 24 से 24 कैंसल हो जाएगा 3 से 9 आएगा तो कितना आएगा 9 बटे बोलो 9 बटे कितने लोग का मैच हुआ यह फ्रेक्शन के दो कोश्चन हमने आपको करा दिये सही है ना अगला टाइप लिखे लिखे कोश्चन लिखे अगला लिखे एक व्यक्ति एक व्यक्ति अपनी आए का 20 प्रतिशत का 20 प्रतिशत खाने पर और कपड़े पर खाना प्लस कपड़ा तथा 25 प्रतिशत सिच्छा और मकान सिच्छा और मकान सिच्छा और मकान अगे लिखे तथा 35 प्रतिशत 35 प्रतिशत किस्तों किस्त यानि इंस्टॉल्मेंट्स किस्तों और अन्ने खर्च करता है किस्तों और अन्ने खर्च करता है यदि अब उसके पास यदि अब उसके पास पांच हजार रुपए की बचत हो 5,000 रुपीज सेविंग हो बचत हो पांच हजार रुपए की बचत हो तो बताएं देन फाइंड आउट आये कितनी सेकंड नमबर अरे बोलेंगे नहीं सेकंड नमबर आये कितनी सेकंड नमबर लिखे खाने और कपड़े पर कुल कितना खाने प्लस कपड़े पर कुल कितना नेक्स्ट अगला थर्ड नमबर लिखे केवल सिच्छा पर कुल खर्च कितना अरे बोलेंगे नहीं भई केवल सिच्छा पर कुल खर्च कितना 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 हो गया कितने लोग का गया इधर देखे इधर देखे बोट पर देखे रुख जाई लिखना बंदे करें आप हमें बताओ आये में इतना खाने पर कपड़े पर आये माल लेते ना कितना माल ले अचा सौ का पीस पर्शन कीतना होता है कि असी कहा होता है सौ का पृस आशा ऑथ यो कि हाने और कपड़े पर पाच्चीस परसेंट यानी सिट्षा और को मकान सही है 35 परसेंट यानी मिदलो कितना 35 और फिर बचा कितना मेरे आप से ये calculation है, लेकिन question में बचत बता रहे हैं न, हाँ बीस बराबर कितना, पांच हेजाद, एक बराबर, बोलो बोलो, दो सो टू फाइफ जीरो, सही है, एक मिनिट सुनो तो, अगर एक बराबर दो सो पचास है, तो जो चाहिए वहाँ गुणा करतें, उठाके, कर ले इधर तो देखिए इस दो सो पचास का गुणा, वहाँ वहाँ, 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 जहाँ, जहाँ, जो जो पूछा उसने, सही है न, पहला question, आए, दो सो पचास का गुणा कहा, सो गुणे, दो सो पचास ये समझ में आया, आचा, एक मिनट, खाना और कपड़ा बोलो कितना, बीस में किसका गुणा, बीस में दो सो पचास का गुणा, अचा, फिर क्या बताना है, सिच्छा, सिच्छा बताना है, सिच्छा देखो यहाँ पर, सिच्छा मकान, cannot be, क्योंकि separate नहीं कर सकते हैं, हाँ, दोनों पूष्टा, सिच्छा और मकान, दोनों पूश्ता है ना, तो कितना ठिक करते हैं, 25 का कुणा, इसमें कर लेते, सही है, सही है, लेकिन तब जब सिच्छा मकान, दोनों पूष्ता, सही है ना अनूँज, सही पढ़ा रहे ना अनूज बेटा अनूज कहा है अचा फिर केवल अगर मकान पूछेंगे तो चैन नॉट भी कोश्चन नमबर नेक्स इसमें एक दूसरा पार्ट भी होता है रिमेनिंग वाला लिखे जरा सांत हो जाइए एक व्यक्ति अपनी आये का एक व्यक्ति अपनी आये का 20 प्रतिशत इस्थान ए पर खर्च करता है 20% आर एक व्यक्ति अपनी आये का 20 प्रतिशत इस्थान ए पर खर्च करता है सेज का रिमेनिंग का 50 प्रतिशत इस्थान बी पर खर्च करता है और 50% आफ रिमेनिंग धन्राशी रिमेनिंग अमाउंट एक्सपेंड प्लेस बी वो बी पर खर्च करता है और सेज का और सेज का 20 प्रतिशत इस्थान सी पर खर्च करता है और सेज का बोट पर देखते हैं इस्ट्रक्शर पूरा बना रख़ा है हमने सेज का 20% इस्थान सी पर खर्च करता है सही है यदि अब उसके पास 6400 रुपए सेज हूँ बोलेंगे नहीं 6400 रुपीज और रिमेनिंग 6400 रुपए सेज हूँ तो बताइए दिन फाइंड आउट कुश्चन नमबर फर्स्ट आए कितनी कुश्चन नमबर सेकेंड बी इस्थान पर कितना बी प्लेस पर कितना बोलेंगे नहीं बेटा इसको उठा दीजे थैंक यू ये लिजे अधिया आए सांत हो जाओ हाँ हाँ बहुत बढ़ी हैं अधिया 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 कि अधिया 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 पासवर्ड इसने पासवर्ड दलवा दीजा अधिया हो गया भई हो गया हो गया बहुत बढ़िया कितना आ रहे है सैल्डी कितनी आ रही असी अजार काफी बढ़ियां सैल्डी है इतनी तो सीजल में नहीं देते हैं सांत हो जाओ कितने बच्चों का असी अजार आ रहे है कितने लोग का बीस हजार आ रहे है और और कुछ भी आ रहे है क्या हम चेक करें इधर देखो इधर सांत हो जाओ कपिल देखें हम बाल सही हैं आपके इधर देखें आप आये मान लेंगे ना हम लोग इधर देखो इधर गर्दन उपर करिये पहले यह जो दीरे-दीरे माहौल बना रहे है न सूने का सीधे बैठीए देखे इधर यह कितना माना हम लोगों है सौ सौ में यह बीस परसंट इस थाने पर खर्च हो गया निकाल लेंगे हम लोग सीधे बीस परसंट का मतलब क्या होता है सौ का मतलब तो बीस ही होता है सही कुछ और होता तो एक बार कैल्कुरेट करके भी देखते ठीक है अब सुनिये बहुत द्यान से इस थाने पर कितना हो गया बीस रिमेनिंग आप बताओ सौ में से बीस हटा कर रिमेनिंग कितना बहुत बढ़ी आशी समझ आ रहे है अच्छा रिमेनिंग का कितना पचास परसंट यह इधर देखो रिमेनिंग कुछ नहीं कह रहा था तो सीधे सौ में सब निकलता चला गया सीधे सीधे आंसर सही है ना लेकिन जब सेस कहेगा ना तो आप सौ में से हटा दीजे इसको तो जो बचेगा कितना बच रहा है का 50% कितना 40 40 कहां खर्च हो गया B पर खर्च हो गया फिर उसने बोला सेस अब बताओ 80 में से 40 गया तो बचा कितना समझ में आने लगी अब मैं सही है अच्छा इस 40 का 20% यानि कितना 8 सही है ना बोलो हाना ठीक है अच्छा सुने बहुत ध्यान सुने इतना अगर हम लोगों ने खर्च कर दिया तो अब बताओ 40 बचा था उसमें से भी 20% यानि 8 हमने प्लेस सी पर खर्च कर दिया तो फिर बचा कितना पूरे पूरे बतिस उस बतिस को बराबर कर लो किसके? 64 अपना सेस कुश्चन के सेस के पीछे वाले बही है देखे दिनका अंसर्ट 4 गुना था देखे 32 बराबर 64 एक बराबर 200 किसका गुणा करेंगे? 100 स़ का सही है ना? 100 का गुणा लगाएंगा आए के लिए तो आए में कितने का गुणा? 100 100 गुणे 200 यानि कितना? 20 हजार सही है 20 हजार? हाँ ना? ठीक है? अब सुनिये बहुत द्यान से बी प्लेस पर भी तो बताना है कितना खर्च है बी प्लेस के लिए इस 200 का गुणा कहां करेंगे? कि 50 कि 50 40 डिजिट का गुणा करेंगे सही है ना? 40 का ठीक है? तो गुणा का लीजे आप 40 का इन प्लेस आफ? बी कितना हैगा? हो जाएगा? सैल्डी के दो पैटर्न अपने आपको बता है ठीक है ना? अगला कोशन लिखे लिखे एक परिच्छा में पास होने के लिए एक परिच्छा में पास होने के लिए चालीस प्रतिशत अंकों की आवशक्ता थी चालीस प्रतिशत अंकों की आवशक्ता थी आगे लिखे एक विद्यार्थी को 142 अंक मिले और वह 18 अंकों से फेल हो गया एक कैंडिडेट को 142 अंक मिले और वह 18 अंकों से फेल हो गया तो बताइए परिच्छा कुल कितने अंकों की परिच्छा कुल कितने इसाल करें । झाल झाल सांतो जाएए इधार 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 पीछे तक कितने बच्छों का अंसर आया है ठीक है बहुत बढ़िया इधर देखो ध्यान से पास होने के लिए कितना चाहिए था बोलो बोलो कितने मिले कितना कम है इस 142 में 18 जोड़ दें जोड़ दें ठीक है 142 में अगर 18 जोड़ होगे तो कितना 160 और वो हो जाएगा क्या पास हो जाएगा कि नहीं पास 142 में 18 जोड़ दें 18 से फेल था ना अगर इसमें हम 18 जोड़ देंगे तो वो पास हो जाएगा पास हो जाएगा मतलब कितना 160 बराबर कितना 40 प्रतिशत बराबर 160 एक प्रतिशत बराबर एक प्रतिशत बराबर कितना और अगर एक प्रतिशत बराबर 4 है तो फिर चाहिए क्या टोटल टोटल यानि कितने गुणा बताया था ना परसंटेज का टोटल क्या होता है सौब का गुणा करें कितना है गार बोलें अगला कुश्चन यह एक टाइप है इसका दूसरा लिखे वैसे कितने लोग का मैच हुआ लिखो लिखो सेकेंड लिखो एक परिच्छा में एक परिच्छा में एक विद्यार्थी को एक विद्यार्थी को एक स्टुडेंट को 20 प्रतिशा तंक मिले 20 परसंट मार्क्स मिले और वह साढ़े चार नंबरों से फेल हो गया 4.5 मार्क्स से फेल हो गया एक दूसरे कैंडिडेट को एक दूसरे विद्यार्थी को 42 प्रतिशा तंक मिले लिखा हुए बोट पर सारा इस्ट्रक्चर बनाते जा रहे हैं जिससे आपको ज़्यादा दिकत नहों 42 प्रतिशा तंक मिले और वह पास होने से 6.5 अंक अधिक पाता है बोलेंगे नहीं 6.5 मार्क्स पास होने से ज़्यादा पाता है तो बताईए then find out तो बताएं परिच्छा कुल कितने अंकों की नहीं कनेक्ट हो हाँ बहुत बड़े हैं बहुत अच्छे very good कितना रहे आईए बोट पर देखे सारे बच्चे आप हमें बताओ percentage में कितना अरे बोलो percentage में वो उस बच्चे से कितना पीछे है 22% पीछे है percentage से percentage को compare कर डालिए सही है ना कितना पीछे है बाइस अंकों में कितना पीछे है कितना साड़े चार ये कम है साड़े च्छे ये जादा है तो कुल कितना यहां से यहां तक जाने के लिए साड़े चार हो एक बटे ना 1 बटे 2 बोलो हाना और अगर 2 फिर आप बताओ टोटल परिछा बताने के लिए क्या करें कितना होगा तो कर लेंगे पक्का दो कुश्चंछ चुनाओ के लिए यह एक सिंगल कैंडिडेट था यह डबल कैंडिडेट का पार्ट था है ना लिखे election के questions कैसे होता है एक चुनाव में किना election एक चुनाव में तीन उम्मीदवार थे तीन उम्मीदवार A, B, C थे उनका नाम भी डाल दीजे तीन उम्मीदवार A, B और C थे आगे लिखें A को A को कुल मतों का 60 प्रतिशत वोट मिला A को कुल मतों का 60 प्रतिशत वोट मिला आगे लिखें आगे लिखें तथा B को 5 प्रतिशत वोट मिले 5 प्रतिशत वोट मिले यदि जीतने वाले उम्मीदवार ने यदि जीतने वाले उम्मीदवार ने हारने वाले उम्मीदवार को जीतने वाले उम्मीदवार ने हारने वाले उम्मीदवार को 12 सो मतों से हराया हो कितने मतों से हराया हो 12 सो मतों से हराया हो तो बताईए मतों की कुल संख्या कितनी बोलेंगे नहीं कितना हा रहे है 40 ठीक है इधर देखो इधर लिखना बंदे करिए आप बताई इसमें जीता कौन होगा कौन ए और हारा सी है हमेशा दूसरे नमबर वाला सबसे पीछे वाले से कंप्यार नहीं करते एक जीता है उससे ठीक एक कम होता है जो हारता है जीता कौन 60 हारा कौन 35 60 वाले ने 35 वाले को हराया कितने मतों से हराया बोलो बोलो 25 सही है कि नहीं ठीक है अच्छा सुनो अगर 25 से अरा रहा है तो 25 परसेंट बराबर कितना 12 एक प्रतिशत बराबर बोलो कितना बोलो बोलो 48 बस 25 चोको 100 और हाँ ठीक है 48 अब बताई चाहिए क्या टोटल यानि कितने गुणा हो जाएगा ना Queshion number next लिखे सारे बच्चे लिखे एक चुनाओ में एक चुनाओ में दस प्रतिशत मत अनुपस्थित हुए दस प्रतिशत मत एपसेंट हुए बीस प्रतिशत मतों को 20 परसेंट बीस प्रतिशत मतों को अवैद घोशित किया गया इन्वैलिट डिक्लियाट किया गया अगे लिखें यदि एक उम्मीद्वार को यदि एक उम्मीद्वार को 60 प्रतिशत वोट मिला हो तो बताईए तो बताएं हारने वाले उम्मीद्वार को हारने वाले उम्मीद्वार को कितने मत प्राप्त होंगे कितने मत प्राप्त होंगे जबकी मतों की संख्या नहीं देना भी हमने जबकी मतों की कुल संख्या पचास हजार है मतों की कुल संख्या पचास हजार है कितने बच्चों का है है आया कितना 3600 पता है एक बार देख लो रिवीजन कर देख लो जल्दे से जिनको नहीं पता वो देख ले बस समझ ले जो पॉइंट्स बता रहे है कभी भी ऐसा कोई भी कुश्चन आजाए ना अनुपस्ते तवैद ये वो सब कुछ है ना जैसे सुनिये तो लिखना बंदे करिए सुने हमको सुने सब लोग हो गया हो गया इनको बिलाई बता रहे हैं जैसे मालीजे भी परिच्छा होगी ठीक है पीटी का पेपर होगा खुब दूर दूर से इंटर गया है सही है है अब मालीजे बहुत सारे बच्चे हो सकता है ए सबस्क्राइब चूड़ एसे होंगे जो एक्जामश छोड़ दें या घूट जाए दोनों सिचूशन हो सकती है सही है ना क्योंकि बविश्य किसी नहीं देखा है, हो सकता है किसी की तभीयत खराब हो जाए वैसे ऐसा होना नहीं चीए, लेकिन नहीं जाएंगे पताचला बीमार हो गए सही है, या कोई और सिच्वेशन, घर में कोई ले जाने वाला नहीं है, पताचला यह भी समस्या है, चीक है, तो माली जे एक्जाम नहीं देने गए, या फिर सेंटर पर पहुंच नहीं पाए, आइडिया नहीं था और वहां पहुंच नहीं पाए, क्योंकि जहां पर भी हो जाता है कन्वेंस का, सही है, तो पता चला कि आप 10 मिनट लेट होगा, फिर वाइंटरी नहीं दे रहे हैं आपको, यह भी समस्या बहुत बड़ी होती, तो यह एक्जामपल के तौर पर हम आपको यह बताना चाहते हैं, कि समय का मार्जिन मिंटेन करके जाहिएगा, सही ह हर प्रकार से समस्या पता होनी चाहिए, जिसका समाधाना पहले से निकाल के रखिया, सही है, तो यह समस्या आई हैं, सेंटर्स के, जैसे लखना हो बगारा, बहुत सारे एक्जामस होते हैं, बहुत बड़ी समस्या हो जाती है, ठीक है, पता चला, पचास सो बच्चा पता है कई बार, ठीक है, अच्छा तब जब आप नहें सहर में हो, आपको रास्ता भी नहीं पता है किदर जाना है, आटो वाला जाना इधर था बैठाल किदर ले जा रहा है, घुमा के बाद में उद्री लाएगा, यह भी बहुत बड़ा इशु है, सही है, थोड़ा सा मा प्यों का कि बस बगल वाली गली में है, और आप पूछते पूछते पता चला है कि 10 किलो मीटर उधर है, ठीक है ना, यह सारी चीजे हो जाती है कई बार, ठीक है, टाइम मिंटेन करके रखिए, ऐसे विद्ध्यार्थियों को आयोग तुरंद ठटा देता है, जो लेट पह है रहे हैं, एक मिनट लेट नहीं एकसेप्ट करेंगे, आप ध्यान रखेगा, ठीक है ना, सुनिये तो, एक्जामपल हम आपको छोटा सा बता रहे हैं, अभी यहाँ पर हातीपुर में एक्जाम था, ठीक है ना, एक स्टुडेंट देने गया था, वहाँ पर एक्जाम यह करना सुरू किया, लेकिन उन्हों ने गेट बंदे कर लिया, दस सेकंड बात, सही है ना, बमुस्कल तीन से पान सेकंड का डिफरेंस हुआ, इंट्री नहीं मिली तो नहीं मिली, आप विश्वास मानिया, सही है ना, तो यह आप आयो का कुछ नहीं कर सकते, आप उस सेंटर कुछ नहीं कर सकते, उस टीचर की गलती नहीं है, आप यह ध्यान लखिया, आपको इसलिए एक से डिएड़ गंटे पहले आने के लिए सेंटर पे बोल दिया जाता है, सही है ना, तो यह वो रिस्क नहीं ले सकते, इसमें, आप यह बिलकुल भी नहीं सोचेगा कि हम वहां मिंटेन करके, मार्जिन मिंटेन करके जाहिए, सेकंड सिप्ट वाले में दिक्कत नहीं होगी, दिक्कत पहले सिप्ट वाले में होगी, चीक है ना, सेकंड सिप्ट थोड़ा लेट है, तो आराम से मार्जिन मिंटेन रहता है, पहले सिप्ट वाले आइडिया नहीं लगा प पहले नुपस्तित हटाता है फिर जो बच्चे बचेंगे ना उनमें ये देखा जाएगा कि पता चला यहां से सुल्तानपुर तक गए हैं और वहां पे बैटके यह कोई गलत भर गया सही ना यह सब आपकी बड़ी मिस्टेक्स हैं इसमें आयोग और वहां पे जो टीचेर कुछ नहीं कर सकते वाइटनर काम नहीं करेगा सही ना बोले सर्व वाइटनर नहीं काम करेगा हम पूद देंगे पूरा ना ना वाइटनर लगाने क्यों ओमार ऐस चीजों का प्रयोग किया पहला वाइटनर दूसरा ब्लेड है ना किसा रम वाइटनर नहीं लगाएंगा मुसको दीरे सी रेस कर दें और फिर लगा देंगे यह सब अगले 5-6 दिन में चोटी चोटी वीडियो बनाके डालेंगे इन गलतियों की और यह तो चलो ठीक है इससे पार पाप है ना तो हर चार में से एक की गलती यह है हर चार में से एक की गलती हो मार भरते समय दस कोश्चन एक साथ भरने की जो आपकी मनादर साहना यह बड़ी खतरनाक है बीसी बीसी अब वहां बहुत बीसी बीसी और बीच में कोश्टन छूड़ गया था वह ध्यान नहीं दियो बीसी बीसी करते चले गए उसमें सब पता चला ओवराल एक सुनिये तो ओवराल जब पता चला कि वेमार बाद में बढ़ गई देखा यार तीन कोश्टन बचें यहां दो ही लाइन बचें उपर नजर गई तो पता चालीस कोश्टन गलत बढ़ते चले आए हैं को कि यह हर चार में से एक की गलती है तीन चार पांच कोश्टन तो ऐसी सईद हो जाते हैं आपको में समझ में नमबर उम्र चीट का मिला के बरिये सब गलतिया नहीं करेगा बहुत सारे बच्चे ऐसे जानते हैं लास्ट पॉइंट 2019 की सिच्चक बढ़ती परिच्छा OMR सीट बढ़ते समय दस कोश्चन के OMR गलत बढ़ दिये और आज नौकरी में नहीं है सबसे पहले किसको अटाएंगे जो लेट हो जाते हैं अनुपस्थे दस परसेंट अटाईए कितना बोलो बोलो अगर अवैद हटा देंगे तो फिर कितना बचेगा असी अच्छा एक को कितना मिला दूसरे को कितना अब बताओ हमने जीतने वाला पूछा कि हादने वाला कि ये क्या पूछा हादने वाला ना चालिस ना कि जीत हार कांतर पूछा हादने वाला किसका गुणा करेंगे चालिस का गुणा करेंगे तो सौ से सौ कट गया जीरो से जीरो कटेगा ठीक है ना और और जीरो से एक जीरो और कटेगा ठीक है ना इसको कैंसल कर लीजे क्या हुआ अच टोटल वोट दिये है तो यहाँ पे सो की जगह क्या कर लीजे टोटल लिख लीजे कितना ठीक है यह लिख लीजे 50 2.0 से 2.0 काट दो 2.0 से और 2.0 काट दो 2.0 से यह 2.0 काट दो यह 40.0 सुरजचित रहेगा आप ठीक है 5.8.40 14.16 इक सो चौवालेस 14,400 कितने बच्चों का 14,400 तरीका समझ में आया कर लेंगे ये कुश्चन के कादे दें और हम बोलें अगला कुश्चन लिखे लिखे जल्दी से चुनाओं के कुश्चन नहीं दे रहे कर लेंगे की नहीं ठीक है जो सीट देंगे उसमें प्रैक्टिस कर लीजेगे अगले पांच दिन हैं अभी आपके पास आपको सेंटर में मिलेंगे डाउट डिसकस करते रहेंगे और बहुत सारे अच्छे कुश्चन है ना उनको हम यूट्यूब पर भी कराते रहेंगे आके ठीक है ना लेकिन आपको पूरी प्रैक्टिस कर लेनी पूरी सीट लगा लेनी ठीक से ठीक है कुश्चन लिखे अगला चुनाओ का नहीं अगला टाइप अगले टाइप में दो टाइप और देखिए आप जो परसेंटेश के आने की सम्भावन आये हैं एक रेश्यो का कुश्चन और एक व्रद्धी कमी का कुश्चन ठीक है ना बागी तो टाइप बहुत सारे हैं लेकिन उनको पढ़ने क्या हो सकता नहीं है हाँ बोजाए जैसे आये वाला था वैसी यह भी हो जाएगा चलिए अगला कुश्चन लिखे सांथ हो जाएए रेश्यो का कुश्चन लिखे बोईज और गल्स का अनुपात किसी स्कूल में किसी स्कूल में बोईज और गल्स की संख्या का अनुपात दो अनुपात तीन है तो इस्टू फ्री है दो अनुपात तीन है यदी यदी बीस प्रतिशत वायज को स्कूलर्शिप मिली चातր व्रतिशत गल्स को स्कूलर्शिप मिली चात्र व्रतिशत वायज्ट गल्स को स्कूलर्शिप मिली सहिए है तो बताईए तो बताएए कितने प्रतिशत विद्यार्थियों को स्कॉलर्शिप नहीं मिली कितने परसेंट स्टुडेंट्स को स्कॉलर्शिप मिली बोलेंगे नहीं हो गया? कहाँ जाना है आपको? बहुत जरूरी है बैटे रहे है हो गया? कितना है या अंसर? अभी थो इदर पहले ग्राफ में ये चीज़ समझाई थी मैंने बताया था ना? उसी को कर लीजे ये देखो इदर देखो सुनिए वाइस में बॉइस और गर्स का रिशियो कितना? दो तीन इसमें 20% को स्कॉलर्सिप मिली और 40% को स्कॉलर्सिप यहा मिली मिली ना? हमने पूछा कितने परसन कैंडिटेस को स्कॉलर्सिप मिली या नहीं मिली? दोनों पूछ सकते हैं अचा सुनिए जो पूछेगा उसी को सॉल्व करेंगे दूसरी की कहान ही नहीं समझेंगे ठीक है ना अगर उसने बोला इसको सॉल्व कर दीजा और अगर कहीं उसने यह का होता इधर देखो इधर रिखना बंद करो इधर दिखेंगे बोर्ट पर नहीं पता है न एक्जाम सेंटर पर ऐसी पैनद चलाते हो गर आंसर रेको नहीं आएंगे देखें इधर अगर मोल देता है स्कॉलर्शिप नहीं मिली इनको बुलाइए आप इधर देख लो दो मिनिट के लिए इसकॉलर्शिप नहीं मिली एक कुछानियूंक यहां पर 40 को मिली तो कितने को इस्कॉलर्फ नहीं मिली साथ समझ में आ रहा है ठीक है लेकिन फिलाल तो इस्कॉलर्फ मिली चलो कितना एगा ये कितना 50 यह कितना divide करो कितना 32 32 32% को scholarship मिली कितने को नहीं मिली 68 68% को scholarship ratio gost graph का बने ओचा इसी करोगे कर लेंगे ना एक और लिखलो बस एक व्यक्ति एक व्यक्ति अपनी आए एक व्यक्ति अपनी आए को दो अनपात तीन आपनी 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 बीस प्रतिशत की कमी और तीस प्रतिशत की व्रद्धी हो तो बताईए तो बताएं कुल कितने प्रतिशत की व्रद्धी अत्वा कमी हुई कितने की 11% की कितने लोग का बहुत बढ़िया ये देखो पान तीनाट दो दस और ये बताना है बोलो ये कितना बीस ये बोलो माइनस का इधर बोलो एक सो बहुत बढ़िया कर लेंगे ना बस ध्यान रखना कहीं पर भी कमी होगा तो उसको किसमे लिखेंगे मल्टिपल भी किसमे सही है ना अच्छा एक सो पचा सो बीस कितना एक सो सत्तर में इसको घटा हो कितना 110 गटा की कितना एक सो दस अच्छा इसको डिवाइट करो कितना एक सो प्लस की माइनस यानी माइनस होता तो question number लिखे next number ये हो जाएंगे लिखो लिखो next लिखो जल दे से एक इस्थान की जन संख्या एक इस्थान की जन संख्या दस प्रतिशत बढ़ जाती है एक इस्थान की जन संख्या दस प्रतिशत बढ़ जाती है आगे लिखें तो बताईए तो बताएं तीन वर्स बाद तीन वर्स बाद उस इस्थान की जन संख्या में उस इस्थान की जन संख्या में कुल कितने प्रतिशत की कुल कितने प्रतिशत की व्रद्यत्वा कमी होगी कितना आ रहे तीन वर्स बाद पूछा न हमने कितने वर्स बाद इधर देखो देखना बंदे करो आओ देखो इधर सारा दिमाग इसी चीज में लगा लेना देखें सौ मानेंगे न? य耶 कभी भी व्रद्धी या कमी किसी भी कन्डीशन में हो तो अगर व्रद्धी हो तो जोड़ के गुणा करके आप पॉनसो और कमी हो तो गटा के गुणा करके आप पॉनसो सही है न? अभी जैسे बोला रहो उसने क्यूब बोलो अगर पेपर नहीं होता पांस दिन बाद तो पहले दस मिनट रुक्यां क्यूब सुनते जरूर चेक है ना 1331 बटे 10 आप यहां से एक जीरो हटाओ ते कितना है 133 दसमलो एक आप बतो यह कितना था यह कितना 133 दसमलो एक तो यह सुन तो लो एक मिनट सुनिये तो अगर इस कोश्चन में हमने यह बोला होता है हो गया अब सुनिये द्यान से अगर इस कोश्चन में ऐसे होता कि एक इस्थान की जनसंख्या प्रतिवर्स बारह प्रतिशत बढ़ती है सही ना एक इस्थान की जनसंख्या प्रतिवर्स बारह प्रतिशत बढ़ती है लेकिन पलायन होने की वज़ा से दो परसंट प्रतिवर्स कम हो जाती है सही ना कितने परसंट कम हो जाती है दो परसंट कम हो जाती है ठीक तो बताओ तीन वर्से बाद उसकी जनसंख्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा सही है ना भाई ब्रदी भी हो रही है कमी भी हो रही है जन संग्या बढ़ती भी है घटती भी है सही है ना तो बारा बढ़ रही है दो कम हो रही है तो बारा में दो घटा हो रिजल्ट कितना बन रहा है दस का हम लोग दस को लेकर operate कर देंगे हाना पिछली बार पेट के पेपर में यही कुस्चन आया था उसमें दोनों चीजे बोली थी उसने ब्रदी भी बोला था और कमी भी बोला था साथ में तो दोनों का resultant निका लिएगा फिर जितने साल बोले उतना resultant के साथ operate कर दीजेगा आ जाएगा कि नहीं बाक calculation में दिमाग ना लगवाएं सही है वो यह नहीं चाहते हैं वो खतरनाक calculation देते हैं जैसे कि पिछले बार के पेट के पेपर में देखोगे ना तो सायथ 3% की व्रद्धी और 2.5 की कमी बता रहे है सही है ना ऐसा कुछ Calculative है वो कोई दिकत नहीं वो हो जाएगा कर लेंगे की नहीं बोलो आना ओके question number next अगला प्रस्ण है लिखे एक व्यक्ति एक व्यक्ति की आय में पहले 20% की व्रद्धी होती है फिर 50% की कमी होती है एक व्यक्ति की आये में पहले 20% की व्रद्धी होती है फिर 50% की कमी होती है और पुना एक बार 20% की व्रद्धी हो जाती है पुना एक बार 20% की व्रद्धी हो जाती है तो बताईए तो बताएं कुल कितने प्रतिशत की व्रद्धी अथ्वा कमी हुई कितना आ रहे हैं कितना आ रहे हैं 28 परसंट की कमी इधर देखो इधर ऐसे करते हैं 20 परसंट की व्रद्धी है तो 120 बटे व्रद्धी को जोड़ कर गुड़ा करते हैं सही कि नहीं है पॉइंट इधर देखो इधर 50 परसंट की कमी तुछ सौ में 50 घटाओ 50 गुड़ें 100 और 20 परसंट की व्रद्धी बोलो 100 जीरो से दो जीरो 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 एक जीरो से एक जीरो पान से दो दो से 12 चंग 100 में बोलो 72 तो कितना की कमी है किते कमी है Qution number next यह हो जाएंगे कर लेंगे कि शेवर है सारे लोग ठीक है हमें वो कोश्चन पेपर दिखाई ज़रा पीटी वाला है कि दोनों सिप्टों में कोश्चन देखे कैसा आया था कि बात नहीं करें एक मुनेट रुकिए अ कि सांथ हों जो रे रुक जो एक कोश्चन जैसे का पिछले पेट के पेपर में यह आया था स्थे दियान से सुनें कि एधर देखर इधर कुश्राव यह था ए م salvages कि वुक्त मूल्य में लिखें लिखें वस्त्य के मुल्य में 30% की कमी होने पर वज्टु के मुल्य में 30% की कमी होने पर सही है यह बोट पर दिख लिखा हुगा सब तो लिख रहा है फिर भी हमें पता है आप लोग नीद में बैठे हैं सुनाई नहीं दे रहा होगा इसलिए बार बार लिख भी रहा है ठीक है वज्टु के म विक्री में उसकी सेल में उसकी विक्री में 20 प्रतिशत की व्रद्धी हो जाती है 20 प्रतिशत की व्रद्धी हो जाती है 20 प्रतिशत की व्रद्धी हो जाती है तो दुकानदार की आये पर कितने प्रतिशत का प्रभाव पड़ेगा बोलेंगे नहीं हो गया कितना कुछ बच्चे इसमें बहुत उस्चुक होते हैं आतुर होते हैं कि सर्व फार्मला बता दीजिए एक्स प्लस वाई प्लस एक्स वाई एपान अंडेड ना कते ही नहीं वह मतलगाईगा लगा सकते हैं दो गे केस में लगा सकते हैं उसमें प्लस माईनस ध्यान देना पड़ेगा ठीक है बेटर होगा सौमान के करिए कुछ भी नहीं आप नहीं बता रहें 30% की कमी बोलो कितना? और 20% की व्रद्धी बोलो? अपन? 2,0, 2,0, 2,0, 12 सते? बोलो कितना? परसंट की? कमी. सही है ना? बोलो हा ना? चीक है? सुनिये बहुत ध्यान से. एक कोश्टन और पूछा गया. इसी पेपर में % के दो कोश्टन थे. यह आपके पीटी के पेपर में पूछा गया है? सान, सान, सान. अरे सुन तो लिजे. अग्ला जो कोश्टन परसंटेज का इसी पेपर में आया था, वो उसत के साथ मिला के आया था. आप किस लेवस मे उसत भी है ना? पिछली क्लास में आउसत पढ़ाया था ना क्या पढ़ाया था कि कोई व्यक्ति किसी ग्रुप में सामिल होता है तो जितने का ग्रुप होता है उतने का ही सामिल हो तो कोई प्रभाव पढ़ा सबने बहुत बढ़िया नहीं तो पिछले वाले वीडियो को चार-पांच घंटे जाके स्टार्टिंग वाला देख लीजे भगा भगा के उसमें सारे पॉइंट्स पढ़े हैं हमने सही है अब सुनिये द्यान से अरे सुनो उसमें बताया था कि कोई भी ग्रुप में अगर कोई व्यक्ति सामिल होगा ना तो जितने का उसत होता है ना उतने का सामिल होगा तो कोई प्रभाव नहीं पर लेकिन मान लो दो की व्रद्दी है तो जितने ग्रुप के मेंबर्स होते उसमें गुणा उतना करके उतने को उतना जोड़ लेते हैं ऐसी कुछ पढ़ाया था परसिंटेज के साथ मिला के पूछा योगने लिखो ज़रा कॉश्चन लिखे लिखे चार खिलाडियों की ओसत उम्र चार खिलाडियों की ओसत उम्र अठारा दसमलो पांच वर्स है यदि कोच के उम्र को कोच यदि कोच के उम्र को इसमें सामिल कर दें कोच के उम्र को इसमें सामिल कर दें तो आउसत में 20 प्रतिशत की व्रद्धी हो जाती है तो आउसत में 20 प्रतिशत की व्रद्धी हो जाती है बहुत बढ़ियां हो जाता है तो बताइए कोच की उम्र कितनी दूसरा वाला पेपर फूली जरब करें बोतल इदर करें थोड़ा सब कि उसमें उसमें हाँ अदू छोड़ी छोड़ी जोड़ी कि दूसरा वाला कि कि अदू ज़िए तो आप अज तो बोतल इदर कैसे आगी अपने आप अधिया वाला तो दिया ही था दूसरा वाला एक दो परने यह तो दिया ही था यह तो उपन था हो गया यह तुछ इसमें तो है नहीं परसेंटेज करा दिये ने वही वाला दे दीजे अच्छा खोल के वही वाला पहले वाला हाँ भई हो गया कितने बच्चों का हो गया बहुत बड़े आप बोलें पीछे लास्ट में यहां पर नहां कितना रहा है 37 कितने कैंडिडेट 37 के साथ जा रहे हैं एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा 37 पक्का ठीक है इसके अलावा कोई अंसर बोलो बोलो नहीं सुनिये अंसर सुने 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 कुछ आ रहे है क्या कने अंगर आ तीक नहीं तू नहीं आर्स तूसमें कॉंसी बढ़ी बात नहीं आ बतंन कि अधिकर को पालना स्समय समय समझ मझ कर चार खिलाडियों का ऊसरद अम्र इतना है चार खिलाडियों का आँस तैंहें ये लिखना बंद को रह्यक मिनट के लिए ऊंधर देखर खिलाडियों का उसत उम्र इतना है पांच वाँ एक कोच को सामिल कर रहे है माल लेते हैं कोच भी 18.5 का ही है बही सामिल हो रहा उत्ते ही सामिल हो जाए हा ना लेकिन उसके सामिल होने से पूरे और सत में कितने की व्रद्धी 20 प्रतिशत की व्रद्धी आप हमें बताओ एवर एक बटे पांच ना एक बटे पांच निकालो जा रहा है एक बटे पांच करो कितना है का तीन दसमलो पांच वर्स की क्या हो रही है तीन दसमलो साथ की क्या हो रही यहां पर बोलो हा ना सुनिये तो एक मिनट पिछली क्लास जब पढ़ाई थी स्टार्टिंग के चार में ऊसमें को एसके कोरुशन के हैं कि Oo पॉर इस honest डो की व्रद्धि और घइंडार चार की व्रद्धि हो गई ऐसे कोर्भण कर रहे थे थे मअ पर अब आप पर सुपर सेना तो बाइ tääफ यह ब्न करे रहा तो उसका बीस पर सन का ला दो तो 34, साथ की बृद्धी हो रही है। सुनियें तो, कितने में? पाँच हो गए न अब तो पाँच लोगो में 3, 7 की बृद्धी होगी, तो साथ परना 35-5, तुनियं 15 16 somethingagelah 18age 18.5 की बृद्धी हो जाएगी न 18.5 की बृद्धी हो रही तो 18.5 जादा है यानि 0, 18, 26 और 1, 37 वर्स के कोच हैं, फिर से सुनिए, सुन तो लीजे, चार लोगों का उसत इतना था, एक कोच सामिल हुआ, तो वो भी 18.5 का ही सामिल हो जाए, लेकिन उसके सामिल होने से 20% की व्रद्धी, उसका 20% देखा तो 3.7 की व्रद्धी है, पांच लोगों के पांच बढ़ेगा, यानि जोडने पर कितना होगा, ये एक प्रक्रिया है, समझ में आ रहा है, बोलो हाना, चले अगले कोच्टन पर, ये कोच्टन पिछली साल पूछे गया थे, परसेंटेश के कोच्टन हमने करा हैं आपको, ठीक है ना, अब हम आपको कोच्टन कराने ज जल्दी जल्दी रिप्लाई करते जाइए, सही है, चले स्टार्ट करें, अब हाँ जाना, हुआ है, सान तो जाओ, सबसे पहले इदर देखें अधर, हो सकता है आपके पेपर में एक रेशनलाइजेशन का कोच्टन दिख जाएं आपको, किसका परिमेकरन का, किसका परिमेक कि परिमेय करण कि अरे सांथ हो जाओ क्या होता है यह छोटे वाले का चिन्न बदल के ऊपर नीचे यही तो करते हैं ना सही है ना जैसे इधर देखो इधर देखो लिखना बंदे करो हमने संद्दे में सीधे करना बताया है लेकिन अभी बेसिक देख रहे हैं हैना क्यों सकता बहुत सारे बच्चों नहीं पढ़ाओ है जैसे अगर कोई कोई कोफट्चन इस तरीके का है one upon seven root seven plus root six क्या है one upon root seven plus root six सब्सक्राइब न हम आपसे कह रहे हैं इसका परीमे करन करिए कर लेंगे कहां कॉपियों पी पाक कर कॉपि निकाल ले चैप्कर बदल गया इसलिए आच्छा ठीक सांध हो जाएए इदर देखे इदर इसका अगर आपको परिमेकरन करना है ठीक? तो बहות आसानी से किया जा सकता है सुनिए दोनों का ही स्क्वाइर कर लो आप रूट सेवन का ही स्क्वाइर बोलो कितना? इसका ही स्क्वाइर? चोटा कौन? जो छोटा होता है ना उसका चिन्न बदल के उसी का चिन्न चाहे आगे हो चाहे पीछे हो कोई फर्क नहीं पड़ता उसी का चिन्न बदल के उपर नीचे multiple कर देता है हा ना पका ना ठीक है तो उपर नीचे multiple कर लो यह देखो बढ़ा यह चोटा है तो इसका चिन्न बदल लो यानि रूट 7 माइनस रूट 6 गुणे गुणे गुणा गुणा और गुणा उपर नीचे गुणा कर देखो आया ऊपर वाला तो सेम लिखा रहे है सही root 7 minus root 6 यह क्या लिखा हुआ है A plus A plus B और यह formula A square minus B square A का square root 7 का square बोलो बो और B का square बोलो कितना यानि root 7 minus root 6 upon कोई मतलब नहीं है 1 लिखने का परिमेकरण समझ में आया बोलो हाना पिछले पेपर में question परिमेकरण का पूछा गया क्या पूछा गया पता है उसको note करियो इसको करिये परिमेकरण का पूछा पूछाँ परिमेकरण पूछा गया था लास टाइम यह पेट में आया है किते बच्चों का आगया बहुत बड़े हैं खुछा बड़े हैं झाल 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 चले बोट पर देखें चले बोट पर देखें यह देखें इधर देखें पर हाँ ठीक है option था इसका square करें कितना इसका बोलो छोटा गौन है तीन तीन वाले का चिन्न क्या करें बदल दें ठीक है रूट फाइफ माइनस रूट थ्री और नीचे रूट फाइफ माइनस रूट थ्री बोलो सही है कि नहीं है पॉइंट हा ना ठेक है अच्छा सुनो फिर सुनो द्यान से यह A माइनस B है यह भी A माइनस B है तो यह हो गया A माइनस B का whole of square और यह हो गया A प्लस B का whole A प्लस B A माइनस B यानि A square minus B यह लाइन समन में आ रहे कि नहीं दो आइन्टिटीज यहां पर यूज करनी है कर लेंगे ना हो जाएगा ना आप यह बताओ इधर देखो इधर A माइनस B का whole of square क्या होता है सही है ना A square A का square बोलो कितना B का square बोलो कितना बोलो बोलो तीन माइनस 2 A B यह दोता है ना बोलो हा ना ठीक यह देखो माइनस कार टू A B सही है लाइन ठीक है और अच्छा पांच रूट 5 का square बोलो कितना और फिर इसका बोलिये कितना तीन ओके पांच तीन ठीक माइनस टू पांच तीन पंद्रा पांच माइनस तीन दो आरे समझ बोलो क्लेयर है चीक है अच्छा इसमें दो को इसमें डिवाइट करो कितना चार और यहां डिवाइट करोगे कट जाएगा है ना चार माइनस रूट यह कोशन पूछा गया था समझ में आया सभी को चलें अगले प्रस्न पर लिखो कि यह किसका सेल था कि पासफ़र ड़ा कि ओपन के रहे हैं सांद रहे हैं एक कोशन यह एक सकामान वर्ग वर्ग मूल के कोशन में पूछा गया पी टी में पूछा गया रास्टाइब आगया बहुत बढ़े है भी मुद वर्ग फेक जाए कितना आ रहे हैं किते़े लू का बढ़े हैं किए बहुत बड़े हैं देखें, चेक करें, इधर तो देखो, लिखना बंद करो, इधर देखें, सारे बच्चे देख लें बोट पर, बहुत ध्यान से देखें, इसमान लीजी ये है, इसको साल्व कर लीजी, एक सो उनतर एक कम, और सताई जोड़िये, एक सो, सिंपल है न, छेक है, एक सो छियान्यवे बटे, एक सो उनतर और ऐसे, और प्लस वन अपॉन एक सो बटे, तेरा, इसमें दिमाख न लगा ले न, थोड़ा बहुत, कि पता चला, नौ से नौ काट दिया, छे से छे काट दिया एक से एक काट लिया, ऐसा नहीं करेंगे, कि आयोग ने हमको दूर दूर बेजा, तो हम भी दूर दूर काट लेंगे सारा, कितना है का यह, और यह, और बराबर में, बन प्लस एक्स बाई थर्टीन, बन को इधर बेज दो, सही है न, यह, बन को इधर बेज लिया, माइनस तेरा एक कम, तेरा, चौदा में तेरा गटाओ, एक बटे तेरा, बराबर एक्स बटे तेरा, तेरा से तेरा कैंसल करो, एक्स बराबर, ऐसे कुश्चन पूशे जाने की संभावना है, सही है न, बोले अगला प्रस्न, लिखो, नेक्स्ट, लिखें एक सोपचास में कुल कितने तीन हैं, बोट पे लिखा हुआ है, एक सोपचास में कुल कितने तीन हैं, है पिटा वो दीजिए है कि स्वाल करिए कितने हैं कितने हैं 150 में कुल कितने तीन है क्या बता रहें तीन एक है सांथ हो जाई है छार पांच वागों में बढ़ गई है अलग अलग छेतर कांसर अलग अलग आरहा है है सांथ हो जाई वैसे कितने बच्चों का 75 आ रहे कि पचास कितने लोग का पचास आ रहे ऐसे लगबगाट 10 11 लोग हैं अच्छा और 72 कुछ लोगों का भई 50 आया अब 72 भी आ रहा है किते लोग का 72 आ रहा है एक 2 3 4 5 6 लोग है 72 ला रहा है और कुछ भी आ सबसे पहले नौकरी कैसे मिलने हैं सुने हैं यह पचास यह पचास यह लोग है अब सबसे पहले सांथ हो जाओ सबसे पहले यह देख लो नौकरी कैसे मिलने है सुने है यह पचास यह बाहतर यह एक सबसे पहले यह बता है यह बाहतर किसका आया है कैसे जब तक अचा तीन से वो इधर वाले नंबर से एक्चो पचास हटा के कितने बच्चों का आंसर पचास आ रहा है बहुत बड़े हैं वेरी गुड आप बते ही कैसे आ रहा है हाँ के वले एक बार इन्होंने कई बार डिवाइट कर दिया है बस इत्ता ही अंतर है ठीक है और यह किसका वन किसका आ रहा था है वेरी गुड बहुत बढ़िया हां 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 बताए हां बोले क्या करें तिरसट कैसे सांत हो जाईए एक्च्वल में सुनो तो बहुत द्यान सुनो जिनके आं से गल्यत हो रहे ना सीधे फैठी है कहां चले गए तो छह साल से दिवाल खड़ी चले जाओगे नीचे इधर देखें वोट पर द्यान से समझे 157 कुल कितने 3 है कुछ बच्चों ने थोड़ा पड़ाई ज्यादा कि यह उन्होंने यह सारी गढ़ित लगा दिला वह जो 3 से डिवाइड कर रह। फिर 3 से डिवाइड कर रहो और तब तक डिवाइड रहे है जब तक वह 3 से छोटा न हो जाए weighed वो 150 को नहीं ढूंडने का था, 150 factorial, 150 factorial, अगर यहां लिखा होता है, 150 factorial में कुल कितने 3 है, तो वो answer सही हो जाता, जो 3, 3, 3, 3, 3, बार, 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 ऐसे divide कर लेते हैं, सही है ना, सुनिये दियान से, यह question basic था, 150 में कुल कितने 3 है, मतलब 3 के कितने भाग है, 3 के कितने part बनेंगे, छोटा सा question है, 150 divided by 3, कितना 50 भाग है यहां पर, 3, 3, 3, 3, 3, 3, ऐसे करके कितने भाग हैं, जैसे इधर देखो इधर, हम यह पूछें, 10 में कितने 2 हैं, 2 से divide करो, कितने 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, ऐसे करके कितने बार, 5 बार, आया ना, बोलो हाना, यह PT में लास टाइम पूछा गया था, जो अब दे रहे हैं, लिखो question, साड़े सैथिस में कुल कितने 1,8 है, साड़े सैथिस में कुल कितने 1,8 है, एक बटे आट, देखे, दिख रहा है वहाँ पर, आदेखे, बोलो भाई, कितने, 300, सही है ना, कितने 1,8 है, जो पूछा जाए, उससे डिवाइड कर दो, कल लेंगे डिवाइड, कल लेंगे ना, ठीक है, यह देखो, साड़े सैथिस सैथिस दुनी, मेरा पेपर नहीं ध्यान लखिएगा, ठीक है, पेपर आपको है ना, आईए, ठीक है, इधर देखे, अच्छा, मुद्दे की बात पता है, आपके द्वारा सामने बोर्ट पर देखेगा है कोशन, लगवग लगवग फसने की उम्मीद है, और अगर मालो थोड़ा बहुत इदाउदर पेपर हो भी गया ना, तो कोई समस्या नहीं है, हमने बहुत सारे बैच्चाज अभी पढ है क्योंकि कहीं न कहीं वह पढ़ाया जरूर होगा, ठीक है ना, बास समझ में आ रही ना, कहीं न कहीं concepts clear कर जरूर किये होंगे, आप जल्दी जल्दी देख लीजे, जित्ता ज्यादा कवर कर पावाब, सही, बहुत जल्दी जल्दी रिप्लाई करिए फटा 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 फ बटे दो, दो से इसको काटो कितना है गा, चार पिछातर गुने चार करो कितना हैगा, तीन सो, तो बुले यहां पर एक बटे आठ कितना, बहुत बढ़े हैं, यह कोशन पूछा गया एक्जाम में लास टाइम, कर लेंगे ना, बैसे कोशन, हम पूछेंगे कोई भी यह कहा पूरा पूरा कट रहा है, पूरा नहीं कटेगा तो, जितनी बार कटेगा उतने ही आंसर टिक कर लेंगे, सही है ना, जैसे यह देखो, हमने बोला, ग्यारह में कितने दो हैं, कितने दो हैं, तो पांध दसमलों 5 नहीं, 5 हैं, 5 पूरे हैं, बाकी एका दूरा है, छोड़ द इसे कोशन भर्ग मूल के पूछे गए हैं, हमें उम्मीदे कर पाओगे, हम पढ़ाएं चाहना पढ़ाएं, आपको कल लेंगे आप ये, दिखी नहीं रहा है, आयोग में आए कोशन ना दिखते हैं ना समझ में आते हैं, हां कितना? 19 बटे, कितने लोग का आंसर? बहुत बड़े हैं, वेरी गुड़, सांत हो जाओ, साइलेंट, इदर देखो इदर, इसका दसम लो, इसका दसम लो, हटा लेंगे ना, अचा, 361 कितना? 22 बटे, या दो की पावर दस लिखोगे, दो की पावर पाँच बाहर आ जाएगा, और दो की पावर पाँच का मतलब जिखो, जिनको एक हजार चौबिस ना ध्यान हो ना, या कोई नमबर ऐसा आ जाए, तो इसको ऐसे लिख कर, फैक्टराइज कर लो, सही है? इसको ऐसे न और दो की पावर पाँच यानि 2 दूनी, 4 दूनी, 8 दूनी, 16 दूनी, 19 बटे, 19 बटे, 20 बाकी आगे की प्रक्रिया उप्सन के कॉर्डिंग करते हैं, वैसे 19 बटे 32 इसमें उप्सन में था, ठीक, ये वाले पेपर के सारे टाइप के कोश्चन मैंने करा दिये, ठीक है ना, किसका मोबाइल, आप ही करें, आप करें, कोश्चन लिखे अगला, एक कोश्चन ये पैटर्न, जैसे ये स्क्वाइर रूट का पूछा गया, वैसे ये भी पूछे जाते हैं, अंडर रूड, एक्स अपॉन, एक्स अपॉन, एक्सोच्यानबे, बटे, बहत्तर, बटे, चप्पन, चलो, हाँ दूपर करो, बहुत बड़े हैं, एक, दो, तेन, चार, झाल, क्या है, को लोन być ग्स्का रूपर, बटे, तेन, जुटे, आखम, च svेंपन, पनिन, थे यूटे, औरे, भी प्पन, पनूपर, ilॉत्तर, बगलो, हाँ फ देल ग्स्यांवा हैं, गफ्यां, ग्स्वार। variance कर अज़ हैं़े, बहीं हैं парाओंब ne गलो, विस्क कितना रहे हैं तीन सो बोट पे तो देखिए एक्स बटे 106 में रूट एक्स को ऐसे रहन दीजिए 106 को बाहर करिए और 72 बटे 56 आप बताओ इस 14 को उधर ट्रांसपर कर लोगे कित्ती बार और 4 से इसको कित्ती बार बोलो बोलो सभी 18 चुक बातर क्लियर है ना कितने लोग का यहां तक मैच हो रहा है परफेक्ट ठीक है सुनो तो हमें एक्स चाहिए तो बोट साइड क्या करें कि इसक्वाइर कर लें क्या करें इसक्वाइर इसक्वाइर करोगे तो एक सो बराबर तीन सो अठारा का इसक्वाइर कितना तीन सो ऐसे कुछ न्स भी पूछे जा सकते कुछ नमबर नेक्स्ट कि सांट रही है कि अब आप अब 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 अ अ अ अ मने बने जल्दी बने इसक्वाइब कितने लोग का आ गया एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा लोगों के अंसर आगे जल्दी करें आगे कितना आ रहे कितने बच्चों का सो आ रहे सो के अलावा कोई आंसर है हंडेट के अलावा बोलो बोलो नहीं ना पीछे वाले जिनको बहुत मजा आ रही बाते करने जुलूग कितना रहे सेकंड उनको बुलाई कितना हंडेड देखें बोट पर देखें सुनिये ध्यान से यह लिखा हुआ है सांत हो जाओ एक पिनट देख लो बोट पर हम इसको ए और बी से रिप्लेस कर ले रहे समझने में थोड़ी आसानी होती है एक्यासी को क्या माल ले यह देखें ए दीख रहे ना वहाँ पर इसको बी माल लिया हमने सही है ना इधर देखो इधर ए ए तो कितना aq और प्लेस bq अपउन a2-ab plus ab से रिप्लेस कर लिया सारा बोलो हा ना बाकि आपके तैयारी पर रिप्रेंट करता है आप क्या करना चाहते हूं आप एबी से रिप्लेश कर लो और यहां पर ऐसे कुश्चन में सुनिये तो यह क्या सी ऐसे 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 केसे जितने बनेंगे ना बड़ी कैलकुलेशन के इसमें दसंबलों वगएरा भी बहुत लगा कर पूशा जाता है सही है आप ध्यान लखेएगा ऐसे कुछ जितने बनेंगे ना उन सब में फार्मला जरूर बनेगा फ्रेमिंग जरूर होगी सही है ना फार्मले कितने हैं बेसिक आइडेंटिटीस कितनी हैं भोलो बोलो बेसिक आइडेंटिटीज कितनी हैं लुझ बड़े ड़ते-ड़ते कुछ विद्ध्यार थी हो कि अब आज निकली 7 और 8 बोट पर रहे क्यान से Simplification में Basic Identity का एक Question आपको आपकी परिच्छा में मिल जरूर जाना है ठीक, आई इधर देखिए बोलते जाईएगा सबसे पहले A प्लस B का Whole of Square बोलो Formula A स्क्वार प्लस B का Whole of Square बहुत बढ़ियां बोलते हैं आप लोग A माइनस B का Whole of Square ठीक, सही है ना? और A स्क्वार माइनस A प्लस B, A माइनस B सही है ना? ठीक है और A प्लस B प्लस C का Whole of Square सही है? स्क्वार की तो इत्ती होती हैं इदेटिटीज ये बेसिक हैं, बाकी बनाने को बहुत सारा बना सकते हैं यहां माइनस लगा सकते हैं, यहां माइनस कर सकते हैं सही है ना? जहां जहां B होगा माइनस कर देंगे सारा सही? A प्लस B का Whole of Cube बोलो A प्लस B सही है नही है? A माइनस B का Whole of Cube दोनों में केवल माइनस का गैप होता है जहान जहानः प्लश है, वहाँ हाँ क्या कर लेते हैं? ठीक आइडेन्टिटीज एक नच की के वहाँ फेर ऑपिर एक यूब सब बोल लेंगे चलो बताओ देखा हमने कहा था लगा कि किसी को नहीं पता नहीं इत्ती आवाज बुलन थी आप लोगों की एक्यूब माइनस बी क्यूब सुनो तो अगर अरे अगर प्लस होता है तो पहला ब्रेकेड प्लस होता है और यहां पर माइनस होता है और अगर माइनस है तो पहला ब्रेकेड बाकी सारे बोट पे देखो ध्यान से कितना होगा यह एस्पार प्लस एबी प्लस ध्यान बन जरूर जाना एक्जाम में इसका, ठीक, सुनिये द्यान से, यह चार हैं आपकी किसकी, क्यूब की, और यह चार किसकी है, चार स्क्वाइर की है, चार क्यूब की है, बेसिक आइडेंटिटी इस कितनी, एलजब्रा में यह, हर आइडेंटिटी, कम से कम, दो से धाई घंटे का पार्ट है, वो आई कैसे, उससे कुशन कितने प्रकार के बनता है, लेकिन एलजब्रा में, है ना, सिंप्लिफिकेशन में यह क्यों सीधे-सीधे फॉर्मले बेस हैं, ठीक है ना, जैसे यह देखिए, पर उसमें इदर आईए, उपर फॉर्मला लग रहा है ना, एक्यू प्लैस, वहां से लगा दें फॉर्मला, ठीक है, अब तो हर कोई बोल लेगा, बोलो, ए प्लैस, ए स्क्वार माइनस, प्लैस, अपान, ए स्क्वार माइनस, ए बी प्लैस, बहुत बढ़ियां, सही है ना, अब बताओ, यह नीचे का पोर्शन उपर के पोर्शन से जाएगा, तो बचेगा क्या, ए प्लैस भी मतलब, कितना, आया समझ, बोले एकला कुश्यन, लि देखो, बिल्कुल रफ नहीं, हम एको नहीं रफ करेंगा, जो रफ किया बताई, लिख दें है, सान्त हो जाएए, सान्त रही है नहीं, अभी यह आइडिंटिटी इस हटा के पूछना शुरू कर देंगे, चेक है, और बहुत सारे फामले पिछली क्लास में बताएं है, कितना हैगा? साथ सो, एक्यूब माइनस, सीरह दिख रहा है ना अब तो, एक्यूब माइनस बी क्यूब, अपाउन ए स्क्वार प्लस ए बी प्लस, उपर फॉर्मॉला सेम बनेगा कि नहीं, कट जाएगा ना, हाँ ना, उपर वाले में फॉर्मॉला बनेगा, ए माइनस बी, ए स्क्वार प्लस ए बी प्लस बी स्क्वार अपॉन ए स्क्वार प्लस ए बी प्लस बी स्क्वार बोलो, पूरा का पूरा कैंसल हुआ कि नहीं, बोलो, हाँ ना, अब बताओ ए माइनस बी, 885 minus 180 कितना 700 कितने लोग का 700 बहुत बढ़ियां ठीक है अगला question next ये कर लेंगे न ठीक ये नोट हो गया ना रफ कर दें छाँ ट्या सब्सकितों ये कर साँपें लोगार दिएक हैं कर दो दोगार जोगार कर दोग्षार कर दोगार कितना झाला कर दोगार कोश्कादरी अगला कर दो हैं Solve करे, परिमे करन करे इसको, Simplify करे इसको Options will be 5, 4, 3, 2 अंगे, के ऑंपूंटक, देन बाट, आप सको स्कüssाइब। करेंघगज। हेलो, हेलो, जी भी, कितना हुगा, कितने पेज हो गए? ठान हेलो, जी भी, कितने अजय, कितने दिए, ते जिए हो गए? कि इसकांसर तीन किते लोग का ठीक है इधर देखो इदर आपका नहीं आ रहे है रूट 24 का स्क्वाइर कितना 24 रूट 6 का सही है ना हाना सीदे बताया था क्लास में जाने नहीं लेकिन सीदे ना देखो डारेक्ट देखो डिर्यक्ट देख लो आप छै का चिन्न बदल दो तो रूट 24 प्लैस रूट 6 और इसका बदल देजै रूट 24 प्लैस रूट 6 ऐसे कुछ होता है ठीक है अब यह देखो होल आफ इस्क्वाइर बन गया रूट 24 प्लैस रूट 6 का होल आफ इसक्वाइर अभी फ्रॉमला बताया था इसका अच्छा ए माइनस B ए प्लैस क्या 24-6 अच्छा फॉर्मला ओपन कर लेना ए प्लस बी का हुल आफ इसको है बोलो 24 प्लस 6 प्लस टू रूट 24 इंटू रूट 6 बाइट गटाओ 18 सही एक नहीं है पॉइंट बोलो हाना ठीक है अच्छा फिर सुनो बहुत ध्यान से सुनिये अब कर दो अब कर दो देखें वोट पर देखें यान से 24 उच है कितना थी स्प्लस दो 24 गुरेच है 144 को बाहर कर लो कितना बारा बटे अच्छा बारा दुनी 24 और तीस कितना और बटे अठारा अठारा कितना ठीक है ना सही है चले अगले कोश्चन पर लिखो चार बज गया है गेट खुला हुआ है जिसको जाना हो जा सकता है अगला कोश्चन पढ़ा है ना हाँ एक मिनेट रुख जो एक मिनेट एक मिनेट कितने भी दियार्थियों को देर हो रही है एक दो तीन चार पांच ठीक है मेरी बास सुनेए झाल पांच ठीक है कर दो कर दो नहीं आती है कर दो नहीं रसी हादी करेंगु करेंड़ वन करेंजी देजरी आता है। स्गुलों करेंजी पर दो करेंज todavía है। जाना है। आदे मेंसे घुन फाले। प्लटा है ना। बहुत दूर वाले कितने हैं सब्सक्राइब असके बें ACC पॉच्टिए लोगे जैकी ना बसने क्या कह रहे हैं कि मिल जाएगे पड़ी चलिए कोश्चन लिखिए अगला एक स्टुडेंट जाएगा बस बागी कोई नहीं जाएगा जाएगा अच्छे अब सब बच्चे उसी देखें कौन जा कौन राचुड़ी सब्सक्राइब सब्सक्राइब कौन आता है कि सांद हो यह आवाज सुन्ने दीजिया हां है अच्छे कोश्चन करें अगला अच्छा पर आप जाएगा अब जाएगा अच्छा परता है सांद हो जाएगे आप जाएगे बलब जाईए है अब लोग आदे गंटे में जल्देली कोश्चन कवर करेंगे साहिए ना और कहीं पेपर में वही कोश्चन आगया जो आदे गंटे में पड़ाया आप कोश्चन लेकिए 10 की पावर 100 को 5 की पावर 75 से भाग देने पर भागफल 10 की पावर 100 को 5 की पावर 75 का भागफल मतलब डिवाइट करने पर किते लुक का गया तो इदर पहले आपको घर जाना था स्वाल फिरीज को आप्सन कुछ लोग का दिमां का ओप्सन देखने के बाद ही चलता है भाव डी किते जार हाईब का बाद हग्सूप लो झटए इसना देखने का जोड़ी हमाना तो असना दो अगे वाप्सने भाव झाल झाल आगे आपका किते बच्चों का आगे है प्रसांत कितना आ रहे है कौन सा प्रसांत कई लोग का नाम है गया चुपे बैठी एकदम हां किते लोग प्रसांत है क्लास में एक ही है ना ठीक है किते लोग का फस्ट आ रहे है दो बच्चों का ठीक है किते लोग कब भी आ रहे है कि बुलो हाना कि आपका भी है सी कितने बच्चों का आ रहे है दी कितने लोग का रहे है लिखना बंद करूं कि बोट पर देखे द्यान से दस की पावर सो बटे पांच की पावर पिछत पर इसे डिवाइट करने पर भागफल बताना है ना इधर देखो द्यान से दस की पावर सो सबसे पहले कभी भी इस प्रकार का कोई भी कोश्चन आया यह घातां करने का पार्ट है आपको हमेशा ऐसे कोश्चन में बेस बराबर करने होते हैं और सुनिये द्यान से अगर थोड़ा और क्लियरिफाई करना चाहते हो बेस बराबर छोड़ो बेस मिनिमा पांच की पावर 100 बटे पांच की पावर अचा सो दो गुणे पांच की पावर अगर सो लिखा हुआ है अगर लिखा हुआ है यह ऐसे तो आप बताओ दो की पावर 100 होगा की नहीं होगा पांच की पावर 100 होगा की नहीं होगा और नीचे पांच की पावर 75 है की नहीं है वो पांच की पावर 75 उपर जाके गटेगी की नहीं गटे गी 5 पांच में सेटल meant होगा होगा कि नहीं होगा इदर देखो वोट पर ध्यान से देखो डो कि पावर जोग की पॉर सोदो एच इस तो गुने सही है ना बोलो हां न're जीक है और फांच की पावर 75 को उपर ले आकर अगर हम 5 की पावर 100 में घटा दें तो 5 की पावर आया की नहीं ठीक है 5 की पावर लेकिन आयोग वाले अपनी हरकतों से बाज नहीं आये हैं सही है ना उन्होंने ऐसा कुछ रखा नहीं है वहाँ पे सीधा सीधा तो ठीक है ना एक काम करते हैं सुनिए एक्शल में किसी आप्शन में भी 5 नहीं था तो ठीक है हम भी 5 हटा देंगे हम 2 का उतना ही पेर बना कि उसके साथ अलग कर देंगे बोलो हाना यह 5 की पावर कितना लिखा है 2 की पावर 25 का इसके साथ कर दो तो 5 दूने 10 की पावर कितना हो जाएगा की नहीं हो जाएगा ठीक है ऐसे यह देखो दो की यह 5 की पावर 25 है तो इसमें भी 25 इदर करो तो 2 की पावर बचे कितना 75 गुणे 2 की पावर 25 गुणे 5 की पावर 25 आया कि नहीं हमने क्या किया यहां 25 था तो इधर वाले का भी 25 उदर कर दिया तो यह 2 की पावर 75 हो गया दो की पावर 25 उसमें जाके गुणाओं के common power हो गई उसकी सही है ना पांदू नहीं 10 तो दो की पावर 75 गुणे 10 की पावर 25 10 की पावर 25 दो की पावर 75 ऐसी कुछ हो रहा है सही है ना तो C option सही होगा समझ में आया कि नहीं धातां करने का question है base बराबर करने पर आधारित है सीधे सीधे आंसर हो सकता है ना दिखे आपको हाँ बोले आवाज नहीं आ रही खड़ो ये क्या कह रहे है इस वाले में नहीं समझा रहा है इसके नीचे वाले में आंसर वाले में खड़े रही है ये 5 की पावर 25 है इसके साथ में दो वाला भी लिखो सेम पावर सेम सही है अब 2 की पावर 25 लिख लिख लिया तो 2 की पावर बचा गिता अलग करो अभी भी 2 की पावर 100 ही लिखा है पांदुनी 10 की पावर 25 पुले एगा ना हा ना चलो next बनाओ हाद दूपर करिए कितना बहुत बढ़िया देखो इदर देखो इदर देखो लिखना बंदे करो देखें इसको दो तो ऐसे ही रहेगा रहेगा की नहीं रहेगा हमेशा ऐसे पावर में रूट्स रूट्स में गुणा हो जाता है पावर इससमरत देखें है की आईडिया है इसको बढ़िया यह इसको बढ़िया है इसको आइदर ole All-olas लिखा जाएगा वो उपर बारा लिखा जाएगा छैदू नहीं कि दो की पावर दो यानि बोलो आंसर कितने लोग का आया था कि समझ में आ रहे हैं सबी को पक्का ना रूट रूट में मल्टीपल पावर पावर में मल्टीपल कोशन लिखो एक और कि समझ और बार रार भया कि पूंगा रह बार अवखना लिखा वार वहाओ जाएगा यावर झाल सरा लिखा हैं अगजगा वो घूंगे उजगर पावर रहा हैं कितना कितने लोग का और इदर देखो गुणा करूने लिख लो ऐसे यह देखो यह अंदर वाला दो तो बिलकुल सुरच्छेत यहां पावर और यह रूट्स आपस में मल्टीपल अच्छा एक मिनट इदर देखो इदर अरे रुख जो भई अगर कहीं पर दो नहीं भी है ना मालो यहां नहीं होता ऐसी लिखा होता कि वह रूट लगा होता इसका मतलब भी क्या होता है बोलो इसका मतलब भी क्या होता है दो सही है ना ठीक है इदर देखो इदर इसका मतलब भी दो ही है चलो चार दो नौ ऐसे गुणा कर लेते चार दो और नौ वह पावर पे पकाना शूर ठीक है और सब कुछ रूट में नीचे लिखेंगे तीन तीन और दो तीन तीन और दो तीन त्रिका नो दो से दो दो की पावर चार बोलो आंसर कितने लोग का सोला समझ में आरहा है क्या होगा क्या हो गया वाला कोश्चन नोट कर वाला कोश्चन इदर देखें फोड़ा सा गुम जाए है हो गया नहीं है अगला कोश्चन लिखें कि स्वाल करें जल्दी से आया कितने बच्चों का आया किनारे किनारे है लुग 12 कितने लोग का 16 आ रहे है टैक एक बंटे सोला माइनस अनलएFX मैनस अन्हें तो प्र देखो माइनस वन बाई टू कि फावर आपस में क्या होंगी है 2 वह बोलो मल्टिपल अभी बताया ना इधर देखें इनको बलाई इधर देखें दो दुनी चार एक कम माइनस माइनस प्लस का ठीक सही है? अच्छा ठीक है एक बटे तो ठीक है दो की पावर चार कितना होता है? 16 माइनस की पावर अगर सम होता है तो आंसर सम नहीं पॉजिटिव माइनस की पावर अगर सम होता है तो आंसर और अगर भी सम होता तो सही है ना? बोलो आना question number next पावर अगर अगर सम होता है यह लीजी यह लिखा हुए उसमें और नहीं दिख रहा होगा दिख रहा है? नोट करे नोट करे जल्दी नोट करे क्या हो गया? कोई डाउट है क्या? सब मल्टीपल में लाइए हो गया? हो गया ना? सान्थ हो जाओ अरे सान्थ हो जाओ महानु भावों किते बच्चों का आया? क्वेशन साही है ना? सुन लीजे, सुन लीजे कोई बात नहीं हम क्वेशन देख ले रहे हो सकता है यह बलर दिखाई दे रहा है हो छो सकता है कुछ जीजट इदाउदर हो गई हो इधर देखें दियां से हम कर जो इदर उदर होगा उसको सही कर ले रहे हैं देखें इदर सबसे पहले ऐसे कोशन में सबसे पहली सर्थ होती उसका बेस मिनिमाइस करिए बेस में सबसे छोटा बनाई यह उसको आप इदर देखो इसको हम लोग क्या करेंगे बोलो बोलो तीन की पावर पांच पक्का तीन त्रिक का नौ त्रिक 27 त्रिक 81 त्रिक 243 सही है ना तो तीन की पावर पांच कितना हैगा तेरा पचे 65 ऐसे कुछ है लिखा तो 243 है चीक है अच्छा इदर देखो इसको क्या लिखेंगे तीन की पावर पांच सते 35 चाहे तो सीधे सीधे बेस सेम जोड़ लेते लेकिन मिनिमाइस कर लीजे आप तीन की पावर यह दोनों लाइन पॉइंट समन में आ रहे की नहीं बोलो हाँ ना भाई यह ती दोरी देखने फोटो कॉपी कब आएगी इधर देखें सांद तुझे इधर देखें द्यान से साथ की पावर 0.25 गुणे साथ की पावर बोलो यह कितना दो का गुणा 75 में करिये एक सो पचास नहीं दसंबलो एक पांच साथ की पावर 0.15 ऐसको क्या लिखेंगे साथ की पावर है क्लियर और कुछ नहीं किया केवल बैस को क्या किया बराबर नहीं छोटा किया वह बराबर हो गए अपने आप हम लोग छोटा किया सही है ना सुनिये द्यान से सुन तो लो ये बेश तीन-टीन सेम है जेम है अच्छा तीन-टीन अगर सेम है तो 65 35 जोड हो गे तो स्कीन की पावर एक आया ठीक है अच्छा यह सब सेम है जब बेश सेम होते हैं तो पावर जोड देते हैं क्या करते हैं चलो जोड लो 25 पंद्रा च्छे 25 पंद्रा बोलो चाली सो च्छे बोलो कितना कितना आएगा वारे गणित करके आ रहे हो आप लो दो मेराथन क्लास 16 घंटे पढ़के पांस दिन बाद पेपर देने जा रहे हो और पच्छी सो पंद्रा जोड़ा तो दसमलो चार आया मालो जीरो आया और दसमलो छे को जोड़ा तो बतारें दसमलो 46 लिकलो सर पता है सांत हो जाओ पर सांत नहीं करो नहीं मानहानी का दावा कर देंगा आप यह सब करवा हो गया इधर देखे द्यान से मास है अगर आपने अगर आपने हमसे असेंडिंग और डिसेंडिंग पढ़ा है किसी ने आरो ही और ही पढ़ा है कितने लोग उने अभी पांच मि को छोटा बड़ा लिखने की सिलसिले बताएं बताया थे उसमें एक छोटा सा पॉइंट समझाया था कि दसमलो के बाद के अंग को बराबर रखा जाता है मैंसा अगर नहीं समझ में आता तो यहां पर दसम्लोग चार जीरो आया था इसको भी क्या करल लो आ रहे हैं और जोड़ोंगे कितना हैंगा सही है ना साथ की पावर क्या पढ़ाना पढ़ा रहा है देख लो ही सब पढ़ाना पढ़ा रहा है तीन बटे थीक है नोट करें अच्छा खासा सीजियल मेंस के बैस पढ़ा रहे थे हैं नोट करें सान्थ बिना टाइम वेश्ट के हुए सॉल्व करें 27 की पावर दो 2x-1 बराबर 243 की पावर 3 कितना रहे बालक आठ बहुत बढ़े हैं ऑप्सन में आठ नहीं है ऐसी स्पीड भी आपकी नहीं चाहिए हमें पता पता चला वहां पर एक्जाम सेंटर में सॉल्व करते रहेगा ठीक है एक्जाम सेंटर में OMR सीट मिली अगले 20 मिनिट में सारे OMR बरके रख दी इतनी तेज स्पीड थी कि कोश्चन देखा ही नहीं गोले बढ़ डाले सारे इतनी तेज स्पीड नहीं चाहिए है ना थोड़ा समय दीजे इधर देखो इधर तीन की पावर कितना थी टू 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 एक्स माइनस वन बराबर तीन की पावर तीन दूनी एक्स माइनस तीन तीन की पावर पांच दिया बेस सेम होता है तो पावर बराबर कर देते हैं पावर बराबर होती है तो बेस सेम कर देते हैं समझ में आ रहा है अगर नीचे वाला पोर्शन उसका बेस का बराबर है तो पावर एक्वल कर दो पावर एक्वल है तो बेस इक्वल कर दो अभी जाल तो समय है किसको बराबर करने का पावर 6x-3 बराबर 15 करोगे तीन में इसको जोड़ोगे तो कितना 186x बराबर x बराबर बोलो कोशन नमबर नेक्स्ट करें करें कि शाल करें करें कि बोले नहीं बोले नहीं एक्स कमान बताना है बिल्कुल आप ये नहीं सोचो कि जल्दी आंसर आजाएगा तो जल्दी छोड़ोदेंगे मुलिह जल्दी आंसर आंसरह झाल कि अजाएगा प्स ही उ racing June त avisा ठाजब कि बसाएगा के सोचो को जल草 एक्सट को तो जलतो है कि आंसरून बताना है झाल कि इधर देखें ये कितना तीन बटे चार इसको बोलो क्या करें उल्डा कर देंगे ना इसको तीन बटे चार की पावर माइनस साथ प्लेस का साथ सही है और बराबर तीन बटे चार की पावर टू एक्स ये सब चीजे आपको समझ में आ जानी चाहिए किसी बीट साइड में पूरे पूरे पार्ट को उल्टा कर दीजे सिंबल को चेंज कर दीजे पावर में साही है ना ठीक है अच्छा ये एक है तीन की पावर एक तीन बटे चार की पावर एक तीन बटे चार की पावर साथ आरे नहीं समझ में ठीक है एक मिनिट सांथ हो जो सुनिया मेरी बास तीन बटे चार साथ और एक बराबर तीन बटे चार टू एक्स आरे नहीं समझ में बोल कुछ यह नहीं है अज़से जो चुछान कि अ नहीं ची आख़ए यह घ्या झाल सान्तों जाएगे सांत हो जाओ मात्र गिंती के तीन चार कोश्चन और और जल्दी जल्दी है ना अगले पांसे साथ मिनट में बैठ छोड़ देंगे परसान नहीं होई है अब आज अब आज गुना निखंड बताईए बस अपना यह देख लीजिए पांचे मिनट में जो पढ़ा रहे हैं वो पता है कि नहीं कि प्राइम फैक्टर कि बताएं किसी बच्चे का आया कि यहां रहे हम बताएं कि सांत हो जाईए इदर देखे इदर बोले सर इतना कर रहे हैं इतना पढ़ रहे हैं लेकिन कुश्चन देखने बाद फिल लगता कुछ नहीं आता है आये इदर देखे सांत हो जाईए प्राइम फैक्टर कभी भी आपसे कह दे एक्जाम में खास करके कह दे ठीक है ना अब आज जी गुरंखन बताएं ऐसे कुश्चन में हमेशा ध्यान रखते हैं कि आपको अब आज जी गुरंखन अगर बताना है ना तो वो जो नीचे बे वो प्राइम नंबर होने चाहिए कैसे होने चाहिए छोड़ दो प्राइम सबसे छोटे होने चाहिए मिनिमाइस फॉर्म होना चाहिए सही है ना अब मिनिमाइस फॉर्म किसे कहते हैं साथ तो ठीक है छे को तो मिनिमाइस नहीं कहते है इससे छोटा क्या हो सकता है वो होना कभी कोई भी कोश्चन ऐसा आजाए ना प्राइम फैक्टर का तो आप ध्यान रखेगा इन कोश्चन में उनको मिनिमाइस करना पड़ता है यह यह लेकिए 6 का मतलब क्या लिखेंगे दो गुड़े की पावर साथ की पावर 200 आठ की पावर 100 अरे ठीक है दो की पावर 3 करोगे तो 300 आ रहा है भाई 8 को लिखेंगे दो की पावर 3 3 का गुणा उसमें कर लेंगे या दो गुड़े दो गुड़े दो करके बार-बार करना चाओ तो वह भी हो सकता है सही है ना मिनिमाइस हो गया अच्छा इतना ध्यान रखेगा कि अगर गुड़े में पावर लिखी है तो वह दोनों पर चली जाएगी सही है ना इसको हम कह सकते हैं 2 की पावर 333 3 की 322 की पावर 300 यह हमने आपको पूरा लिखके दिखाया कि यह मिनिमाइस कैसे होगा समझ में आया कि नहीं और अगर मिनिमाइस हो गया है तो फिर हमेशा ध्यान लखना केवल उनके पावर्स को जोड़ देते हैं वही होते हैं भाज जुगर अन्खन सही है ना तो यह देखो 333, 333, 333, 333 तो 999 तो सीधे दिखाई दे रहा है यह 999 देखे उसमें दिखाई दे रहा है कि नहीं दिख रहा है कितना हो जाएगा 900, 993, 333, 333 हो जाएगा 900, 994 और यह कितना? बोलो बोलो 222 और जोड़ लो हमने बोला ना सारी पावर जोड़नी है कुल मिला के सारा जोड़ना है जैसे जोड़ पाव जोड़ लो ठीक है ना 9211 9211 और एक 1221 अभाज जुगरन खंड़न है आपर क्लियर हुआ प्राइम फेक्ट्राइजेशन समझ में आया कर लेंगे शेयर है ना चीक है दो तीन कुश्चन और बस हाँ बिल्कुल छोड़ दे कता ही नहीं ज्यादा नहीं पड़ा है मात्र दो कुश्चन पांच करा दे नहीं केवल दो केवल दो केवल दो सांत हो जाए और क कुश्चन करा नहीं रहें बस देख लो आपको ध्यान है कि नहीं है कि सांत हो जाए अच्छा एक मिनिट अभी पढ़ाते पढ़ाते कुश्चन बहुत सारे हो गया लेकिन हमको अभी भी लग रहा है बहुत सारी चीजा भी छूटी होई है अभी एक दो दिन बात फिर यू इसमें आपको बड़ा और छोटा बता देना है जाते जाते बस दो कुश्चन और देखते जाए बड़ा और छोटा हो गया कितने लोग का हो गया यह देखें इदर सांत हो जाए है रूट्स में इदर देखो जल्दी से देखो बस खतम कर रहा है कि सुनिए रूट्स दसमलो और पावर कि इसमें इन तीनों में कभी भी बड़ा च्छोटा पूछा जाएगा ना तो हमेशा दिहान ना पैटर्न बरावर होने पर ही बता पाऊगे रूट्स में पूछेगा तो फहले रूट बरावर करने पड़ेंगे यह देखे रूट्स कैसे बरावर कर रहा है यह कितना तीन यहां लिखा मतलब दो-एक नहीं 2 कुछ लोग ने बोला पिछे-एक यह कितना ।्छय यह अब बोलो इसका LCM कितना रूट्स में क्या करते हैं LCM और पावर में उल्टा करते हैं सही है ना पावर में क्या करते हैं समझ में आ रहा है बोलो हा ना ठीक है सुनो तो LCM लो तीन दो छह चार का LCM बोलो कितना बारा आप इस बारा को बना इसको बारा बनाने के लिए क्या करें चार का गुणा वही पावर पे इसको क्या करें बोलो बोलो च्छाय का गुणा वही पावर पे बोलो कितना वही पावर पे यहां बोलो वही पावर पे बोलो सही है कि नहीं रूट के कोश्चन में LCM लो, LCM बनाने के लिए गुणा और पावर लगाओ, सही है ना, अब देखो, चारतियां, छे दुनी, दो चंग, चारतियां, सारे बराबर हो गए, सही है ना, चार की पावर, चार, चार, चोको, सोला, चोको, चौन सट, चोको, दो सो, चपन, बोलो सबसे बड़ा कौन, यानि यह सबसे बड़ा हो गया, सही है ना, और छोटा बोलो, आ रहे समयज, नोट करिए जल्दी से, दो प्रेस्टन और, एक दसमलो का और एक पावर का, छोटे छोटे दो प्रेस्टन, हो गया, मेरी बात सुनिये, ध्यान से सुनो, अरे एक मिनट सुनो, अभी दो कोश्चन, आप देखोगे, एक दसमलो जल्दी से, और एक पिर रूट का कोश्चन, और उसके बाद फिर दो तीर मिनट सुनेंगे, प्रवचन सुनेंगे, और फिर घर जाएंगे, चीक है ना, उसके बाद प्रसाथ मिलेगा, इधर देखे, सांत हो जाएए, बोट पे देखें द्यान से, ये समझ में आगे है ना, अगर इसी में माइनस लगाया होता, तो बड़ा कौन होता, जो अंक छोटा होगा वो, बड़ा, माइनस लगाने पर आणसर उल्टा टिक करते, समझ में प्रसियं है कि नहीं? अगर यहीं पर समय माइनस लगा ओता तो बड़ा हो जाता, और मान多श उसको फ्रैक्शन में कर दें, एक बटे ये, एक बटे ये, एक बटे ये, तो भी सबसे बड़ा कौन होता? तीन टाइप समझ में है? और अगर मान लो कुश्चन में माइनस व फ नॉर्मल कुश्चन में बड़ा वाला बड़ा माइनस में छोटा वाला सही है ना जिनको नहीं पता वो ध्यार लखेगा और फ्रेक्शन में छोटा वाला और दोनों लगाने पर पुश्चन यह सॉल्व करें सांत हो जाओ यह लिखा हुआ है लाज सिकंड लास्ट कोश्चन है जल्दी करें कि बताई यह बड़ा कौन है कि ए बी सी डी बोलो बड़ा कि अपलो का खुदी मन नहीं जाने का घर आप बताओ कितने लोग का ए आ रहा है एक दो तीन चार पांच है क्लास शूटने के बाद आप लोग रूखेंगे किते लोग का बी आ रहा है एक बच्चे का आ रहा है किते लोग का सी आ रहा है किते लोग का डी आ रहा है सबसे पहला काम इनके डेसिमल से इक्वल करिए आप decimal के बाद के अंग बराबर करें सबसे ज्यादा अंग कहां पर कितने कितने अंग सब में तीन मनाओ बोलो सब में तीन हो गए बोलो हाना और अगर सब में तीन हो गए तो आप ये बताओ दसमलो अटा दो 301 तीनुस्व देज लूटिस थीन सब से बढ़ा कौन का 3100 यानि सी बढ़ा हो गया सैंग है ना और छोटा कौन दीस चोटा सब अगार माइनस लगा होता तो बढ़ा कौन बह स्बाद कर दा प्रेक्शन लगाने पर कौन बढ़ा है और दोनों करने पिर प्रेक्शन सब्सक्राइब एक लास्ट कुश्चन प्लास छोटा बड़ा दूनों बता लेना है सब्सक्राइब एक लास्ट करें जल्दी से किते बच्चों का है या एक दो तीन चार पांच है साथ आठ जल्दी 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 फास्ट आईए बोट पर देखते हैं इधर देखो इधर आप बताओ इसका सेफ कितना पावर में क्या करते हैं सेफ सेफ मतलब वह भागविदी से आप ऐसे से करके सेफ ले सकते हैं सही है ना ठीक है अब मेरी बास सुनी द्यान से सुने लिखना बंदे करें सबसे पहले इसका स्टीफ लेंगे आप थि紅 आप बताओ इसका सेफ कितना पचास से डिवाइट कर दो 2 की पावर फंच पचास से डिवाइट करो वो वो हम तो कि फंच बावर पाँशा से डिवाइट करो बांक पाउय LCM में उसको बनाते हैं उतना ही, सही है ना? अब बताओ, दो की पावर पांच कितना? बोलो बोलो, 32 यह बोलो, फिर बोलो, और फिर बोलो, 200, अब बताओ, सबसे बड़ा कौन? कितना? चार की पावर, 200, सबसे बड़ा, छोटा कौन? पांच की पावर, सबसे? समझ में आ गया भी, बहुत बढ़े हैं, चले, कॉपी बंदने करिए, अब सुनिये लियांसर, हुआ की